नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UPSSSC से नई भर्ती को लेकर के बात करेंगे। इसमें कुछ भर्तियों को लेकर के भी बात करेंगे। कुछ भर्तियां ऐसी जो कि पीईटी 2022 से उनके विज्ञापन आने हैं और एक वैकेंसी यहाँ पर है एएनएम की। इसके लिए यहाँ पर बात करेंगे विशेष रूप से कि ये भर्ती का विज्ञापन कब तक आ सकता है और कितने पदों पर लगभग आ सकता है, साथ ही साथ पीईटी की कट ऑफ कितनी जा सकती है। पीईटी की कट ऑफ को लेकर के लगभग आज से 14-15 दिन पहले भी हमने एक वीडियो बनाया था। अगर आपने वो सभी वीडियो, अगर आप सभी ने वो वीडियो सुना होगा तो वही सेम चीज़ें यहाँ पर भी बताने वाले हैं पीईटी कट ऑफ को लेकर के। लेकिन वैकेंसी का, वैकेंसी कब तक आ सकती है, विज्ञापन नोटिफिकेशन कब तक आ सकता है, कितने पदों पर आ सकता है, इसको भी लेकर के बात करेंगे यहाँ पर। इसके अलावा जेई की जो नई भर्ती का विज्ञापन है UPSSSC PET 2022 से ही ये विज्ञापन आपको देखने को मिल जाएगा। जेई 2018 वाले अभ्यर्थी परेशान है, एएसओ वाले परेशान है, एलिजिबिलिटी का मामला है, डिप्लोमा डिग्री का मामला है, ओ लेवल वाले कितने अभ्यर्थी हैं, लगभग 400 से भी कम। इसी तरह से जेई वाले में भी आप सभी जानते हैं मैटर। और ये दोनों रिजल्ट शायद इस साल आ पाए तो आ पाए, बाकी कोशिश बहुत चल रही है, न्यूज़पेपर के मीडिया बंधुओं के माध्यम से लगातार लोग कोशिश कर रहे हैं। लेकिन नई भर्ती के लिए जितने भी अभ्यर्थी आप लोग इंतजार कर रहे हैं तो आप लोग लग जाएं अभी से। एसएससी से भी जेई की नई नई भर्ती का विज्ञापन आने वाला है, 2024 में शत प्रतिशत आएगा। और UPSSSC PET 2022 से भी विज्ञापन आ रहा है आप सभी के लिए, तो आप लोग अभी से लग जाएं। सीटें लगभग 1400-1500 के आसपास रहेंगी। बीटेक वाले एलिजिबल नहीं होंगे, कोर्ट में भी गए थे लेकिन वहाँ से राहत नहीं मिली है। तो पीईटी की कटाव बहुत हाई नहीं जानी चाहिए। अगर बीपीओ भर्ती से तुलना करें, चौदह सौ अड़सठ पदों पर 45 गुना अभ्यर्थी शॉर्टलिस्ट हुए हैं। अगर यहाँ पर भी 45 गुना अभ्यर्थी शॉर्टलिस्ट होते हैं तो उस स्थिति में पेट की कटाफ काफ़ी कम रहेगी। ये जनरल वैकेंसी होती नहीं, सभी लोग आवेदन कर नहीं सकते। AGTA वालों के लिए, आप लोगों के लिए, आप सभी जानते हैं कुछ सीटों को लेकर के और भी एडिशन चल रहा है और आप लोगों का विज्ञापन भी पेट 2022 से देखने को मिल जाएगा। आप लोगों ने बहुत मेहनत की, कोशिश की, बताया नहीं जा सकता कि आप लोगों ने कितनी मेहनत की है। पिछले साल से कोशिशें चल रही हैं, कभी लोक सेवा आयोग जाओ, कभी यूपी ट्रिपल एस सी जाओ। फिलहाल में सचिव सर ने बोला है लेकिन नोटिफिकेशन आपका जल्दी आ जाएगा, बट इस महीने आने की उम्मीद कम लग रही है, दिसंबर में जल्दी आ जाएगा। बाकी आप लोग अभी भी कोशिश करते रहिएगा और साथ ही साथ आप लोग तैयारी भी करते रहें। आगे बात करेंगे एएनएम की नई भर्ती को लेकर के, थोड़ा सा यहाँ पर और देख लेते हैं। कुछ अन्य विज्ञापन भी आपको देखने को मिलेंगे, लगभग दो या तीन, तीन छोटे विज्ञापन, जिसमें एक मान चित्रकार की भर्ती का विज्ञापन और सर्वेयर, और इसी तरह से आपको एक विज्ञापन और देखने को मिल सकता है कुछ कम पदों पर। पीईटी 2023 का रिजल्ट आपको जनवरी में शत प्रतिशत देखने को मिल जाएगा। कोई डेट आपसे भी मत पूछिएगा क्योंकि हो सकता है आपको मिड दिसंबर से पहले देखने को मिल जाए, लेकिन संभावना कम लग रही है। बाकी जिस तरह से आयोग में काम चल रहा है पीईटी 2023 पर, उसको देखते हुए लग रहा है कि कि जनवरी के स्टार्टिंग में ही आपको पेट 2023 का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा।
और जैसे ही रिजल्ट आ जाएगा पीईटी 2023 का, उसके बाद पीईटी 2023 से नई भर्तियों के विज्ञापन भी आप सभी को देखने को मिल जाएंगे। एएनएम की नई भर्ती को लेकर के पीईटी 2022 से कोई भी प्रोसेस नहीं है वर्तमान में। अगर किसी के द्वारा बताया जा रहा है कि इस महीने, अगले महीने या पहले भी बताया गया होगा तो उसका कोई मतलब नहीं होता है। प्रक्रिया शुरू हो या फिर हम लोग प्रयास किए हैं पहले, लेकिन उसका कोई भी सकारात्मक या कोई भी उसका अभी तक ग्राउंड स्तर पे रिजल्ट देखने को नहीं मिला है कि हाँ इसी पेट से विज्ञापन आ जाए। हालांकि आश्वासन दिया गया था, फिलहाल में ऐसी कोई भी प्रक्रिया इस समय नहीं चल रही है। और आप सभी ने पीईटी 2023 दिया होगा, जितने भी एएनएम की नई भर्ती का इंतजार आप लोग कर रहे होंगे। और हमने आप सभी से एक बार नहीं बहुत बार कहा था कि आप लोग पेट दे दीजिए, बस नंबर चाहे कितने भी आए उसकी चिंता आप मत करिए। अगर चार पाँच हज़ार भी वैकेंसी इतनी ही आने की उम्मीद है, नौ हज़ार दस हज़ार ये सब केवल एक तुक्का तुक्के वाली बात होती है, कहीं से भी कुछ भी बताया जाता हो। लगभग चार साढ़े चार हज़ार के आसपास ही आपको वैकेंसी देखने को मिल सकता है, या फिर थोड़ा बहुत कम भी, ठीक है। लेकिन इतना आप लोग श्योर रहें, जिस तरह से शॉर्टलिस्टिंग की प्रक्रिया वर्तमान में चल रही है, पैंतालीस गुना तक अभ्यर्थी शॉर्टलिस्ट हुए हैं बीपीओ चौदह सौ अड़सठ वैकेंसी में। तो इसको देखते हुए कम से कम डेढ़ दो लाख के आसपास अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा फिलहाल में। तो उस स्थिति में अगर आपके एक नंबर भी अगर आपके आ रहे होंगे वर्तमान में, आप लोग तब भी, भी तैयारी करिएगा। बाद में फिर आप कहेंगे कि आप किसी ने बताया नहीं, लेकिन हम आपको बता रहे हैं, अगर एक नंबर भी अगर आपके हो तो भी आप तैयारी करिए। पेट का छोड़िए, अब आप एएनएम के लिए तैयारी करिए अभी से। और आप सभी के लिए क्लासेस बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, और आपको रेगुलर क्लासेस देते रहेंगे। जैसे हमने मुख्य सेविका भर्ती के लिए टोटल 54 क्लासेस दिया था, और बहुत हम ये नहीं कहेंगे कि हमारे यहाँ से सब लगभग पास या सिलेक्शन भर के क्वेश्चन फंस गए होंगे, लेकिन फोर्टी फोर्टी फाइव परसेंट तक क्वेश्चन फंसे हैं। पेपर का लेवल समझ नहीं पाए हम भी, थोड़ा सा पहली बार पेपर हुआ था। लेकिन आप लोगों के लिए हमारी कोशिश रहे कि कम से कम सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक यानी आपका सिलेक्शन हो जाए। हमारे जितने भी क्लासेज आपको देंगे उतनी हमारी पूरी कोशिश रहेगी। तो आप लोग तैयारी करते रहिए। पीट, पेट 2022 से ये वैकेंसी आने की उम्मीद बहुत कम रहेगी, बहुत कम है उम्मीद। कुछ पदों पर अगर वैकेंसी आ गई होती तो बहुत अच्छा रहा होता, कुछ मौका इस बार मिल गया होता, कुछ मौका अगली बार मिल गया होता, मौका मिलना चाहिए था, ये यहाँ पर बड़ी बात है। लेकिन यहाँ पर कुछ भी ऐसा प्रोसेस देखने को नहीं मिल रहा है। इवन आप समझ लीजिए कि ई अधियाचन आना है, लेकिन कम से कम परिवार कल्याण विभाग में आपके रिक्त पदों पर नोटिफिकेशन को लेकर के या फिर अधियाचन भेजने को लेकर के कोई भी कार्य हो रहा होगा तभी तो हम यहाँ पर मान कर चलेंगे कि हाँ आयोग की तरफ से नोटिफिकेशन आएगा आप सभी के लिए पेट 2022। लेकिन जब ऐसी कोई भी प्रक्रिया ही नहीं चल रही है तो आप सभी स्वयं समझ सकते हैं कि विज्ञापन कहाँ से आएगा। किसी के बता देने से विज्ञापन थोड़ी आ पाएगा। हम लोगों ने, आप लोगों ने बहुत कोशिश की नए विज्ञापन को लेकर के, और पीईटी 2023 से भी विज्ञापन शत प्रतिशत आ जाए इसके लिए हम लोग प्रयास करेंगे। और जब भी विज्ञापन आपको देखने को मिलेगा फरवरी में ही आप मान करके चलें, हो सकता है उसके पहले भी आ जाए, थोड़ा बहुत लेट भी लगे, लेकिन हम लोग कोशिश करेंगे कि जितना जल्दी हो सके विज्ञापन, आपकी भर्ती का विज्ञापन देखने को मिल जाए।
वेटिंग लिस्ट की कोई उम्मीद है नहीं। बानवे बारह में आप सभी जानते हैं वेटिंग लिस्ट को लेकर के नियमावली ही बदलनी, नियमावली में संशोधन करना होगा। तो फिलहाल में ऐसी कोई भी योजना या ऐसी कोई भी प्रक्रिया विचाराधीन नहीं है, शासन स्तर पर कोई प्रपोजल तक नहीं भेजा गया है विभाग की तरफ से, नहीं तो आयोग की तरफ से कोई दिक्कत नहीं था। अभी आप लोग परेशान हैं वेटिंग लिस्ट को लेकर के, आगे फिर लेखपाल वाले परेशान होंगे, सभी लोग परेशान पहले भी थे और आगे भी जिन जिन भर्तियों में जैसे लेखपाल की बड़ी भर्ती है तो सीटें भी काफ़ी ज़्यादा खाली होंगी, चार सौ छः सौ भी सीटें खाली हो सकती हैं। फिर देखिएगा वो लोग कितना परेशान होते हैं। इसीलिए होता है ना कि जब भी वेटिंग लिस्ट की बात हो, वेट UPSSSC की सभी भर्तियों के अभ्यर्थियों को साथ देना चाहिए, लेकिन लोग साथ नहीं देते हैं। तो ये वेटिंग लिस्ट का प्रावधान आज नहीं तो कल ज़रूर होगा, लेकिन आज दिक्कतें हो रही हैं आप सभी को, सीटें खराब जा रही हैं। तो कुल मिलाकर के इतनी ही अपडेट थी। बाकी आपके मन में कोई भी सवाल हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को आप सभी प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा, सभी तक सही जानकारी पहुंच जाए। लाइक भी आप सभी कर दिया करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।